हेलो स्टूडेंट्स, तो फाइनली हमारा अब हम लास्ट एलिमेंट की बात करने वाले हैं। जैसा कि हमने अभी तक बात की कि विजुअल इंटरप्रिटेशन में कौन-कौन से एलिमेंट्स हैं जो बहुत ज़्यादा यूज में आने वाले हैं और उनकी हेल्प से हम कैसे किसी भी इमेज को आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि उस इमेज में वो फीचर क्या काम करने वाला है, ठीक है। तो अब जो हमारा लास्ट फीचर है, जैसे हमने अभी तक बात की कलर, टेक्सचर, पैटर्न, वैसे ही एक बहुत इंपॉर्टेंट फिनोमिना है, एक बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट है जिसका नाम है साइट, सिचुएशन और एसोसिएशन। अब हम इन तीन चीज़ों को एक साथ देखेंगे कि इनकी हेल्प से हम कैसे क्या कर सकते हैं, कैसे किसी भी, अ, इमेज को और अच्छ-, अच्छे से आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे अगर हमने साइट की बात करूं, साइट मतलब कोई भी पर्टिकुलर प्लेस हो सकता है, ठीक है। पर्टिकुलर प्लेस, अगर जैसे मान लीजिए मुझे कहीं की फोटोग्रामेट्री करनी है या मुझे कहीं का क्या करना है, सर्वे करना है, ठीक है। अब वो जो मैं सर्वे करने वाली हूँ वो सर्वे क्या होने वाला है, अगर मुझे पहले से पता है कि वो किसी पर्टिकुलर फील्ड में होने वाला है, जैसे मान लीजिए वो कहीं ऐसी जगह होने वाला है जहाँ पे क्या है बहुत सारे जियोलॉजिकल फीचर्स हैं, मतलब वहाँ पे बहुत ज़्यादा डिफरेंट टाइप के स्टोन्स हैं, रॉक्स हैं, अगर इस टाइप की सारी चीज़ें वहाँ पे प्रेजेंट है, ठीक है। अगर मुझे पता है कि वो साइट पे ये सारी चीज़ें मिलने वाली हैं, तो जब मुझे वो इमेज मिलेगी तो मैं क्या कर सकती हूँ और अच्छे से क्या करेंगे, उस चीज़ को इंटरप्रेट कर सकते हैं, ठीक है। वहीं पे अगर मैं सिचुएशन की बात करूं, सिचुएशन मतलब कि, कि वहां पे प्रेजेंटली क्या सिचुएशन है। जैसे मान लीजिए म-, मेरे पास कोई एक इमेज थी पहले से, एक एरिया की इमेज मेरे पास पहले से थी, ठीक है, जो पूरी रेक्टिफाई करके रखी हुई थी। अब मैंने क्या किया, उसकी वापस से कुछ इमेजेस, अ, वापस से सेंसर ने क्लिक की और मुझे भेजी है, ठीक है, मुझे मिल गई वो इमेजेस, बट वहां पे इमेजेस में मुझे बहुत सारे चेंजेस देखने को मिल रहे हैं, ठीक है, चेंजेस देखने को मिल रहे हैं, जैसे कि वहां पे जो पहले एरिया खाली था वहां पे बहुत सारी बिल्डिंग्स बन गई है, या वहां पे और बहुत सारे डेवलपमेंट हो गए हैं, या कुछ और ऐसी चीजें हैं जो कि आइडेंटिफाइबल नहीं है, मैं आइडेंटिफाई नहीं कर पा रही हूँ कि वो चीज़ क्या है, ठीक है। बट अगर मुझे उस फील्ड की एक्चुअल सिचुएशन पता हो कि हाँ वहाँ पे इस तरीके का ये काम चल रहा है, जैसे मान लीजिए मुझे पता है कि वहाँ पे मेट्रो का काम चल रहा है, ठीक है, अगर मुझे ये चीज़ पता रहेगी कि वहाँ पे मेट्रो का काम चल रहा है तो मैं बता सकती हूँ कि हाँ अगर यहाँ मेट्रो का काम चल रहा है तो ये जो आपको लाइंस दिख रही हैं, हो सकता है ये स्लीपर्स हों, या फिर ये जो लाइन है ये रेल्स, अ, पटरी का जो है एक पार्ट हो सकता है। इसके अलावा आपको अगर एक ऊपर ब्रिज जैसा कुछ दिखाई देगा तो आप समझ जाएंगे कि ये क्या है, अभी मेट्रो का ब्रिज बन रहा है, कंस्ट्रक्शन में है। तो इसीलिए अगर आपको वहां की सिचुएशन पता है जहां की आपने इमेज ली है तो आप और आसानी से क्या करेंगे, इंटरप्रेट कर पाएंगे। वहीं पे एसोसिएशन का मतलब क्या है, एसोसिएशन मतलब कि आपकी अगर दो चीजें हैं, ठीक है, अगर आपने कोई भी फोटो क्लिक की है और उस फोटो में क्या है, दो चीजें बनी हुई हैं, वो दो चीजें किस तरीके से किस तरीके से एक दूसरे से एसोसिएटेड है, ये चीज हमें पता चलेगी। जैसे मैंने एक एग्जाम्पल भी दिया था, जैसे मान लीजिए कि क्या है, आपके दो स्कूल्स हैं, प्राइमरी स्कूल है, एक हाई स्कूल है, ठीक। अब प्राइमरी स्कूल और हाई स्कूल दोनों के एरिया ऑलमोस्ट सेम है, ठीक है, दोनों की जो रूफ है, जो रूफ भी है वो भी क्या है, बिल्कुल सेम सेम है, फ्लैट रूफ है। बट मैं कैसे पता लगाऊं कि ये प्राइमरी स्कूल है और हाई स्कूल है? हो सकता है जो आपका प्राइमरी स्कूल हो वहां पे छोटा सा प्लेग्राउंड हो, ठीक है, वहां पे छोटा सा एक प्लेग्राउंड बना हो, और वहीं पे अगर हाई स्कूल की बात करें तो हाई स्कूल के पास हो सकता है एक बास्केटबॉल कोर्ट बना हो या कुछ ट्रैक फील्ड बनी हो, ठीक है। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, अंदाजा लगा सकते हैं कि कैसा एसोसिएशन है। जैसे दो स्कूल्स थे, दोनों स्कूल्स में से एक स्कूल से क्या एसोसिएट था, बास्केटबॉल कोर्ट, और एक स्कूल से क्या एसोसिएट था, छोटा सा प्लेग्राउंड। तो हमने क्या किया, इन दोनों में अंदाजा लगा लिया कि हाँ, अगर इससे ये एसोसिएटेड है तो ये स्कूल ये हो सकता है, और अगर इससे ये एसोसिएटेड है तो ये स्कूल ये हो सकता है। वैसे ही अगर मैं बात करूं लाइट इंडस्ट्रियल बिल्डिंग की और एक शॉपिंग प्लाजा की, जो लाइट इंडस्ट्रियल बिल्डिंग होगी वो भी ऑलमोस्ट सेम दिखेगी, मतलब अगर हम ऊपर से देखेंगे तो दोनों क्या दिखेंगी, सेम दिखेंगी। हमको दोनों में से डिफ्रेंशिएट करना थोड़ा सा मुश्किल होगा कि कौन सी है इंडस्ट्रियल बिल्डिंग है और कौन सा शॉपिंग प्लाजा है, ठीक है। लेकिन आप अगर देखेंगे तो जो शॉपिंग प्लाजा रहेगा वहां की जो पार्किंग रहेगी वो पार्किंग का एरिया कैसा रहेगा, बड़ा रहेगा। वहीं पे वो जो इंडस्ट्रियल बिल्डिंग रहेगी उसकी पार्किंग एरिया बहुत छोटा हो सकता है, ठीक है, या फिर पार्किंग एरिया ना भी दिया हो तो आप पार्किंग एरिया मतलब कि इन बिल्डिंग से एसोसिएटेड चीजें जो पार्किंग एरिया है वो, उसकी हेल्प से क्या किया आपने, दोनों को डिफ्रेंशिएट कर लिया कि कौन सा वाला एरिया जो है वो इंडस्ट्रियल एरिया है और कौन सा वाला एरिया जो है आपका वो शॉपिंग प्लाजा है, ठीक है। इसके अलावा आप और भी तरीकों से डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, एसोसिएशन देख सकते हैं। जैसे कि अगर आपकी कोई कमर्शियल प्रॉपर्टीज है जहाँ पे कमर्शियल प्रॉपर्टीज ज्यादा है, ठीक है, वहां पे आपको दिखेगा कि ज्यादा ट्रांसपोर्टेशन के रूट्स बने हुए हैं। वहीं पे अगर आप देखेंगे कहीं पे रेसिडेंशियल एरिया ज्यादा है, ठीक है, तो वहां पे क्या होंगे, ज्यादा स्कूल्स होंगे, प्लेग्राउंड होंगे या फिर स्पोर्ट्स फील्ड होंगे। मतलब कि अगर मान लीजिए आपको सेम, मतलब आपको डिफ्रेंशिएट करना है दो चीजों में अलग अलग कि कमर्शियल एरिया कौन सा है और आपका रेसिडेंशियल एरिया कौन सा है, तो आप क्या करेंगे, उस उससे एसोसिएटेड चीजें जितनी भी है, उससे जुड़ी हुई जितनी भी चीजें हैं आप वो देखेंगे। जैसे आपको ज्यादा ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्टेशन से रिलेटेड चीजें दिख रही हैं या वहां पे बहुत ज्यादा ट्रक्स हैं, ठीक है, ऐसी कुछ चीजें अगर आपको देखने को मिल रही है या वहां पे पास में ही रोड्स बनी हुई है काफी सारी, लेकिन वहां पे कुछ और एक्टिविटी वाली चीजें नहीं है, तो आप समझ जाएंगे कि ये वाला जो एरिया है वो कैसा है, कमर्शियल एरिया है। वहीं पे अगर कोई रेसिडेंशियल एरिया होगा तो वहां पे आपको दिख जाएगा बहुत सारे घर बने हुए हैं, लेकिन वहां पे पास पास में क्या है, बहुत सारे प्लेग्राउंड्स भी हैं, टेम्पल्स भी है, साथ साथ में क्या है, स्पोर्ट्स फील्ड्स भी बनी हुई हैं। इस तरीके से मैं एसोसिएशन की, साइट की और किसकी हेल्प से, एसोसिएशन की, साइट की, लोकेशन की हेल्प से पता लगा सकती हूँ कि ये मतलब इसमें किस तरीके से क्या-क्या एसोसिएटेड रहता है और मेरे विजुअल इंटरप्रिटेशन में इनका क्या यूज होने वाला है। तो आज हमने देख लिया इस वीडियो में कि साइट, सिचुएशन और एसोसिएशन किस तरीके से हमारे लिए काम करेंगे इंटरप्रिटेशन में। अब नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you.